जिसकी बाइट फोर्स दुनिया में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है। kangal dog की जो स्किन है वो बहुत स्पेशल होती है। भैया kangal dog 100 केजी तक चले जाते हैं, ये अप टू 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे भाग सकते हैं। रॉटवेलर और पिटबुल मिलके भी उतना ज्यादा डैमेज नहीं कर सकते किसी को जितना एक अकेला kangal dog बाइट से कर सकता है। ये किसी भी एनिमल से लड़ सकते हैं, किसी की भी जान ले सकते हैं। kangal dog के बारे में आप लोग बहुत देर से जानना चाह रहे थे, बहुत देर से रिक्वेस्ट आ रही थी कि बादल भैया kangal dog के बारे में डिटेल में बताइए। मैंने भी बहुत सारे वीडियोस देखे हैं kangal dog के बारे में, बहुत सारे मिथ हैं, बहुत सारी सच्चाइयां हैं, लेकिन आप यकीन कीजिए आज इस वीडियो को बहुत मेहनत के साथ बना रहा हूं। बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स और रियलिटीज आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो अभी से पहले आपको kangal dog के बारे में श्योरली नहीं पता थे। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना अगर आप दुनिया के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डॉग के बारे में जानना चाहते हैं। मैं Baadal Bhandaari हूं और पिछले 28 साल से डॉग्स ब्रीड कर रहा हूं और प्राउडली मैं बिहेवियरिस्ट हूं। अभी तक 28 साल में जो मैंने इस kangal dog के बारे में जाना है, आज इस वीडियो में मैं वो आपके साथ शेयर करने वाला हूं। kangal dog का पूरा नाम टर्किश कंगल है, यानी इसके नाम से ये क्लियर होता है कि ये टर्की की ब्रीड है, जैसे जर्मन शेफर्ड से क्लियर होता है कि ये जर्मन की ब्रीड है। सेंट्रल एंटोलियन शेफर्ड एक और नाम है जो kangal dog का ही है। डियर फ्रेंड्स, जब हम kangal dog की बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं एक ऐसे डॉग की जो बहुत ज्यादा फियरलेस है, किसी से नहीं डरता, बहुत ही कॉन्फिडेंट है, जिसका ब्रेन बहुत तेज है, जो फटाफट से स्ट्रेटेजीज बनाता है, जो हंटिंग के लिए भी यूज किया जाता है। मैं बात कर रहा हूं एक जायंट डॉग की जिसकी बाइट फोर्स दुनिया में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है। मैं बात कर रहा हूं ऐसे डॉग की जो अपनी फैमिली के लिए बहुत लॉयल है। अगर kangal dog की अपीयरेंस की बात करें तो Kangal dog lightish brown, lightish cream colour में आते हैं, लाइटिश ग्रे कलर में भी आते हैं, लेकिन इनका जो फेस है वो हमेशा ब्लैक रहता है। मीन्स जो नोज वाला एरिया है वो हमेशा ब्लैक रहता है। कान बहुत बड़े नहीं होते, उसके बावजूद भी बहुत सारे लोगों ने इनके ईयर्स को क्रॉप कराया होता है। जिन लोगों को लगता है कि ये शायद फाइट करवानी पड़े उन्हें या किसी वाइल्ड एनिमल के साथ में फाइट हो सकती है, तो वो लोग अपने डॉग के कान को क्रॉप करा के रखते हैं। kangal dog की जो स्किन है वो बहुत स्पेशल होती है। इनका मीडियम कोट होता है, बाल बहुत ज्यादा बड़े नहीं होते, लेकिन स्किन लूज होती है ताकि अगर कोई एनिमल इन्हें बाइट करने की कोशिश करे तो इनके बॉडी के ऊपर बहुत ज्यादा डैमेज ना हो पाए। इनका जो स्पेशल कोट है वो इन्हें एक्सट्रीम सर्दी से और एक्सट्रीम गर्मी से भी प्रोटेक्ट करता है। अगर इनकी हाइट की बात करें, एक मेल डॉग की हाइट की बात करें तो वो 32 से 34 इंचेस तक शोल्डर हाइट जाती है, यानी शोल्डर के ऊपर इतनी लंबी नेक जाएगी, नेक के ऊपर उसका हैवी सा फेस आएगा, तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि उसका कितना जायंट साइज होगा। अगर फीमेल डॉग की बात करें तो 29 से 32 इंचेस तक शोल्डर हाइट जाती है फीमेल डॉग की। अगर इनकी एज की बात करें तो इनका लाइफ स्पैन जो है 12 से 14 साल तक रहता है। आपने अक्सर सुना होगा, वीडियोस में देखा होगा, लोग बोलते हैं भैया kangal dog 100 केजी तक चले जाते हैं, जबकि रियलिटी ये नहीं है। रियलिटी ये है एक अडल्ट kangal dog जो है मेल 50 से 70 75 केजी तक बॉडी वेट जाता है उसका, और अगर फीमेल डॉग है तो 45 से 60 केजी तक बॉडी वेट जाता है। फिर भी ये बहुत बड़े वाले जायंट है। रुको, इससे आगे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये, इतने बड़े जायंट साइज होने के बावजूद भी ये अप टू 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे भाग सकते हैं। यानी जो एक अडल्ट डॉबरमैन की स्पीड है, आपने देखा होगा हम लोग बात करते हैं अक्सर बहुत स्पीड में भागते हैं डॉबरमैन, वो 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे भाग सकते हैं, लेकिन ये उससे भी 10 किलोमीटर एक्स्ट्रा की स्पीड पे भाग सकते हैं। तो आप ये सोचिए अगर kangal dog किसी के पीछे पड़ गया और वो भाग के अपनी जान बचा लेगा, दैट इज श्योरली नो। दुनिया में सबसे ज्यादा बाइट के लिए जो मशहूर बदनाम डॉग है वो है पिटबुल्स। पिटबुल और दूसरे हैं रॉटविलर, जिनको बोलते हैं कि भैया जब वो बाइट करते हैं तो अपना जॉ लॉक कर लेते हैं। अगर वो दोनों की बाइट फोर्स की बात करें, दोनों की बाइट फोर्स को मिलाएं तो लेस देन 600 पीएसआई बनती है। उसके कंपैरिजन में अगर आप kangal dog की बाइट फोर्स की बात करें तो सिर्फ एक अकेला kangal dog की जो बाइट फोर्स है दैट इज 743 पीएसआई, यानी रॉटवेलर और पिटबुल मिलके भी उतना ज्यादा डैमेज नहीं कर सकते किसी को जितना एक अकेला kangal dog बाइट से कर सकता है। अगर kangal dog किसी पे अटैक कर दे, अगर किसी को बाइट कर दे, तो आप यकीन कीजिएगा उसको जिंदा बचा पाना बहुत मुश्किल है, चाहे वो इंसान हो चाहे वो जानवर हो। ये इतने ज्यादा डेडली डॉग हैं, इतने ज्यादा वाइल्ड हो जाते हैं अगर किसी पे अटैक करते हैं। टर्की के आसपास बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जहां पे लोगों का अक्सर सामना हो जाता था वाइल्ड एनिमल्स के साथ में, जैसे चीता हो गया, भालू हो गया, उस तरह के एनिमल्स के साथ में सामना होता है, या उनके कैटल्स पे वो अटैक करते हैं, जिसकी वजह से जो ऑनर्स थे उन्हें इन एनिमल्स को शूट करना पड़ता था, इन्हें मारना पड़ता था, जिसकी वजह से इन एनिमल्स की पॉपुलेशन कम हो रही थी। लेकिन उन लोगों ने kangal dog इंपोर्ट करने शुरू कर दिए, kangal dog रखने शुरू कर दिए। एक सर्वे के मुताबिक kangal dog अपने ऑनर को प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी लेवल तक जा सकते हैं। ये किसी भी एनिमल से लड़ सकते हैं, किसी की भी जान ले सकते हैं, चाहे वो इंसान हो चाहे वो जानवर हो। इतने ज्यादा वाइल्ड और स्ट्रॉन्गेस्ट होने के अलावा जो ऑनर है उनके बच्चों के साथ में, यानी ह्यूमन बेबीज के साथ में, ये बहुत ज्यादा लविंग अफेक्शनेट रहते हैं, बहुत ज्यादा लॉयल होते हैं अपने ऑनर को, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करने के लिए। डियर फ्रेंड्स, ये वहां के लोकल गद्दी डॉग हैं। टर्की के लोग इन्हें अक्सर अपने कैटल की प्रोटेक्शन के लिए रखते हैं, यानी जो वो भेड़ बकरियां रखते हैं या वो गाय वगैरह रखते हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए वाइल्ड एनिमल से वो kangal dog को रखते हैं। और एक डॉग नहीं होता, इन्होंने चार पांच डॉग का एक ग्रुप रखा होता है। जितना बड़ा उनका वो, आ, उनका झुंड होगा उतने ज्यादा उन्होंने डॉग रखे होते हैं, इस हिसाब से कि इन्होंने उन्हें सर्कल में कवर किया होता है। इनकी स्निफिंग पावर बहुत अच्छी है। इन्हें अगर हवा में स्मेल आ जाए, इन्हें पता लग जाए, बहुत दूर से स्निफ कर लेते हैं। अगर इन्हें पता चल जाए कोई वाइल्ड एनिमल से हमारे कैटल को थ्रेट है, तो ये एकदम से अपनी स्ट्रेटेजी बनाते हैं, एकदम से एक्टिव होते हैं और उन्हें पास आने से पहले ही खदेड़ देते हैं।
यहां तक कि अगर नौबत आ जाए, अगर कोई चीता पास आ गया, भालू पास आ गया, तो ये उनके साथ में फाइट करने से भी नहीं डरते। सिर्फ फाइट ही नहीं करते, ये उन्हें मारने की भी हिम्मत रखते हैं। अगर kangal dog ग्रुप में है तो किसी भी एनिमल को मार सकते हैं ये लोग। अगर इस वीडियो को देख के आपको लग रहा है कि इतना स्ट्रॉन्ग डॉग आपको रखना है, आप इंडिया में रहते हैं, तो सबसे पहले ये क्लियर है ये ब्रीड इंडिया में बैन हो गई है। लेकिन अगर आप किसी अदर कंट्री में रहते हैं जहां पे ये बैन नहीं है, तो भी इस ब्रीड को सिर्फ और सिर्फ तब रखना अगर आपको डॉग रखने का एक्सपीरियंस है, अगर आपको पता है कि एक जायंट डॉग की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उसकी एनर्जी को कैसे चैनलाइज करना है, उसे कैसे मैनेज करना है, कैसे मेंटेन करना है। Otherwise they are just like bombs जो कभी भी हाथ में भी फट जाते हैं। I hope इस वीडियो में आपको kangal dog के बारे में कुछ नई चीजें जानने के लिए मिली होंगी, कुछ जेन्युइन फैक्ट्स जानने के लिए मिले होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप किस नए टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं नीचे कमेंट करके बताइएगा। Love you all, thank you so much, God bless, bye bye.
Your Friends Forever.